हेलो गाईज मेरा नाम है ही मानसू और आप देख रहे हैं रैसल एलर्ट तो गाईज जैसा कि आप सब जानते हैं मैकसिमम डवुड़ी फैंस की फेवरेट टीम है दसील्ड और जब से डीन एम्रोस ने छोड़ा है डवुड़ी को तब से फैंस दसील्ड को काफी ज़दा मिस करें बट गाईज आप सब को बता दू कि हमें फिर से दसील्ड देखने क को मिल सकती है डवुड़ी में वो कैसे उसके बारे में बात करने से पहले मैं आप सब को बताना चाहता हूं कि आखिर गोल्ड बर्ग ने क्या कहा अंडर्टेकर को उनकी मैच कंफरम होनी के बाद इसके लावा क्या रही इस वीक की मड़े नाइट रॉक की वीवर्शिप त बात कर लेते हैं तो गाईस जैसा कि हम सब जानते ही है कि इस वीक का मड़े नाइट रॉक का एपिसोड हुआ था लंदन में और वहां बैठे डवुड़ी फैंस काफी ज़्यादा सपोर्ट करे थे सारे ही रेसलर को क्योंकि काफी दियों के बाद डवुड़ी गई थी इं फायदा हुआ है या फिर घाटा तो गाईस आप सब को बता दू कि इस वीक मड़े नाइट रॉक को हो चुका है उनके वीवर सिप में फायदा क्योंकि जहां पर पिछली वीक की मड़े नाइट रॉक की वीवर सिप थी 2.244 मिलियन वीवर्स वह इस वीक एक लाग से भी ज जो भी आएगा मैं आप सबको अपनी नाइच वीडियो में बता दूँगा तो गाईस ये तो थी इस वीक की मड़े नाइट रॉक की वीवर सिप अब बात कर लेते हैं अपने नाइच अपडेट के बारे में जो की है कि आखिर गोल्ड बर्ग ने क्या कुछ कहां अंडर ट गोल्ड बर्ग ने अपना रियाक्शन दिया अपने ओफिसल इंस्टागराम एकाउंट पर जहां पर उन्होंने सबसे पहले अपनी और अंडर टेकर की एक फोटो पोश्ट की जहां पर दोनों आमने सामने थी जिसके बाद उन्होंने लिखा कि ये मेरे लिए काफी ज़ध करते हैं अंडर टेकर की वो एक लेजेंड है बट अब वो वो करने वाले जो की वो हमेशा करते हैं यानि किली प्रिपेर फॉर वार वन मोर टाइम और कैस कह सकते हैं कि गोल्ड बर्ग ने तो अपनी बाते रग दिये इस मैच को लेकर का क्या कुछ रियाक्शन रहता है इस मैच को लेकर तो गैस यह तो थी वो चीज़े जो की गोल्ड बग ने कहीं इस मैच को लेकर अब बात कर लेते हैं अपने नेच्च टोपिक के बारे में जो कि है THE C izquierd के WWE में वापस आने से लेटेर तो गैस हम सब जानते ही है कि THEARE में तीन में तीन वेंबर से यानी की रोमन ब्रेवाइट ने सबसे पहले अपने ओफिसल ट्विटर एक ट्विट किया जहां पर उन्होंने लिखा कि डियर रोमन डेस एंड सेथ रॉलिंस मैं तुम लोगों से सौरी कहना चाहता हूं जो भी मैंने किया पिछले कुछ सालों में तुम लोगों के साथ और खा कि अगर जरूर कुछ ना कुछ हिंट करना चाहा रहे और देखकर तो लग रहा है कि वो सेल्ड के तीसरे मेंबर बनना चाहते हैं लेकिन आप सब मुझे कॉमेंट करकर बताई कि क्या आप ब्रेव वाइट को The Seals के 3 मेंबर बनते वे देखना चाहते है या फिर नहीं इसके लाबा अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ उसके भगल वाले बेल आकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में